नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Joshi हमारे Hindi chess channel nic_chessworld में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम Paul Morphy की पहली गेम देखने वाले, जब वो 11 साल के थे तब 1848 में उनके फादर एलेंजो मॉर्फी के सामने ये गेम खेली गई थी। यहाँ मॉर्फी वाइट पीस से खेल रहे थे दोस्तों। वाइट से ओपनिंग करते हुए मॉर्फी ने सबसे पहले ई फोर खेला दोस्तों। ओपोनेंट ने यहाँ पर ई फाइव खेला। यहाँ किंग गैम्बिट खेलते हुए एफ फोर खेला गया। गैम्बिट एक्सेप्ट करते हुए पॉन कैप्चर पॉन कर दिया गया दोस्तों। अक्सर यहाँ पर players knight on F three करते क्योंकि यहाँ queen on H four check आ रहा है। मॉर्फी ने यहाँ पर बिशप ऑन सी फोर खेला दोस्तों। Now queen on H four एक बेहतरीन चेक दिया है दोस्तों। यहाँ पर आप जी थ्री वाला पॉन आगे नहीं ला सकते क्योंकि यहाँ पर जी थ्री पॉन लाने जाएंगे तो यहाँ पॉन से पॉन कैप्चर कर दिया जाएगा दोस्तों। इसलिए यहाँ पर किंग ऑन एफ वन खेला गया। ओपोनेंट ने यहाँ पर बिशप ऑन सी फाइव खेला है दोस्तों। जो यहाँ एफ टू का स्क्वायर है उस पर चेक मैट लाने की कोशिश की। अपनी गेम सेव करते हुए मॉर्फी ने यहाँ पर डी फोर खेला है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ बिशप पर भी अटैक है और अपना जो चेकमेट थ्रेट था वो भी अभी हट गया है। बिशप ऑन बी सिक्स खेला गया। यहाँ नाइट को बाहर निकालते हुए नाइट ऑन एफ थ्री खेला, जो क्वीन पर यहाँ अटैक लाने की कोशिश की है। क्वीन को सेव करते हुए ओपोनेंट ने क्वीन ऑन ई सेवन खेला गया दोस्तों। ई फोर के पॉन पर अटैक आ रहा है। मॉर्फी ने ये पॉन सेव करते हुए नाइट ऑन सी थ्री खेला। यहाँ पर अटैक बढ़ाते हुए ओपोनेंट ने नाइट ऑन एफ थ्री खेला। मॉर्फी ने यहाँ पर क्वीन ऑन डी थ्री खेला दोस्तों। यहाँ पर जो ई फोर का पॉन है उसे यहाँ सेव कर दिया। नाउ सी थ्री खेला गया दोस्तों। यहाँ बिशप से पॉन कैप्चर कर लिया गया दोस्तों। ओपोनेंट ने यहाँ पर डी फाइव खेला दोस्तों। मॉर्फी ने यहाँ पॉन से पॉन को कैप्चर कर लिया। अगर यहाँ पर सी क्रॉस डी फाइव करने की कोशिश करते तो रुक ऑन ई वन आ रहा है दोस्तों। तो यहाँ सबसे पहले ब्लैक ने यहाँ शॉट कैंसल कर दिया। अपना पॉन बढ़ाते हुए मॉर्फी ने यहाँ डी सिक्स खेला है दोस्तों। आप देख सकते हैं क्वीन पर बेहतरीन अटैक लाने की कोशिश की है। Now queen on D eight.
रुक ऑन ई वन खेला गया दोस्तों। ब्लैक ने यहाँ पर अपना रुक निकालते हुए रुक ऑन ई एट किया। Now knight on G five खेला है, जो यहाँ पर एच सेवन का पॉन है उस पर अटैक लाने की कोशिश की है। यहाँ पर रुक से रुक कैप्चर कर लिया गया। मॉर्फी ने यहाँ पर किंग कैप्चर रुक कर दिया। अपोनेंट ने क्वीन ऑन ई एट एक चेक देने की कोशिश की, अपने किंग को यहाँ डी टू पर सेव कर दिया। Now bishop on D six खेला गया। यहाँ बिशप को पिन करते हुए रुक ऑन ई वन खेला। एक बेहतरीन मूव है मॉर्फी की। यहाँ पर ब्लैक ने दूसरा नाइट निकालते हुए नाइट ऑन डी सेवन किया। यहाँ मॉर्फी ने एक बेहतरीन मूव खेला, नाइट कैप्चर बिशप। यहाँ पॉन से नाइट को कैप्चर कर लिया। मॉर्फी ने यहाँ पर रुक कैप्चर ई सिक्स कर दिया दोस्तों। यहाँ पर ब्लैक ने गेम रिजाइन कर दी क्योंकि उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं था। अगर क्वीन को यहाँ डी एट पर लाने की कोशिश करते तो रुक ऑन ई एट यहाँ डबल चेक आ रहा है दोस्तों। यहाँ ब्लैक की गेम फिनिश हो जाती है। अगर यहाँ पर क्वीन ऑन एफ एट लाने की कोशिश करते तो रुक ऑन एफ सिक्स आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ब्लैक की गेम फिनिश हो जाती है। उसे यहाँ किंग को मूव करने की कोशिश करते हैं जो बिशप से चेक आ रहा था और यहाँ पर उसकी क्वीन चली जाती है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मॉर्फी ने इस गेम को जीत ली। ऐसी और बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए आप हमारी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें दोस्तों।